नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनोज कुमार और आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं किसी भी लेटर को जो है उसको सौट फॉर्म में किस तरह से लिखते हैं ठीक है जिसे यहाँ पे कुछ नमबर है 35,000 लिखा हुआ ठीक है अगर उसको सौट फॉर्म में लिखत हो यहाँ पे क्या हो गया 35,000 के तो यह किस तरह से लगाते हैं किसी भी नमबर के आगे ठीक है मैं यहाँ के चलिए 45 लिखा हुआ मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ 65,000 यहाँ पे देखिए automatic कितना हो गया 65 के अगर आप कुछ भी लिख होगे लेकिन वहां से जो है आपका जो लॉंग को हटके 65,000 जो जो इन त्री जीरो को हटा के वहाँ पे आपको के आ जा रहा है ठीके और यहाँ पे दीखिए अगर यहाँ पे 75 मैं लिख रहा हूँ 75,000, तो यहाँ पर कितना आ रहा है, 75 के आ जा रहा है, ठीक है, तो यह long form to short form, ठीक है, किस तरह से करते हैं, उसके लिए क्या किया हूँ है, यहाँ पर अगर कुछ भी लिख रहा हो, तो यहाँ पर change हो, या तो मुझे इसी का format, जैसे 65,000 लिखा हुआ है, इसका format मुझे change करना परेगा, क्या करना करेगा, format change करना परेगा, ठीक है, format change करने के लिए, आप जैसे भी है, यहाँ पर right click करके, यहाँ पर क्या है, format cell, ठीक है, आप format cell में जाएंगे, ठीक है, format cell में जाने के बाद, last में क्या है, custom, क्या है, custom, में अभी देखे, कौन सा form है, general form में है, आप यह यहां पे क्या करो इसको यहां पर सब्सक्राइए ख्यां के लिखते हैंगे यहां पर यहां पर लिख रहे हो ! और सब्सक्राइए उसके बाद आधर कोLE कोट कर दिजे hands कोट, डवल कोट, उसके अंदर में कौन सा लेटर आपको चाहिए, के चाहिए, तो के लिख देते हैं, फिर से ये डवल कोट बंद कर देरें, ठीक है, तो क्या-क्या है, हैस के बाद जो है कोमा दिया, उसके बाद के लिख दिया, ठीक है, और इसको मैं OK कर दे रहा हूं, तो आपको आपसम包 करने के लिए चंज कर सकते हैं यहाँ राइट क्लिक करके कर सकते यहाँगेayer इसको आपको फार्म पे आप ट्रिक करो ठीक है एरो फॉर्म में क्लिक करने के बाद जो आपको ऑटमेटिक जो फॉर्मेट सेल आ जाएगा फॉर्मेट सेल में जाने के बाद क्या करेंगे कस्टम में जाने के बाद जो यहां पर जो है जेनरल है उसको हटा के यहां पर क्या करेंगे आप यहां पर हैस डाल देंग प्रेस कर दिया तो आपको जो फॉर्मेट चेंज हो गया ठीक है अभी आप यहां पर देखिए क्युछ भी लिखे यहां पर 85 तो जन में लिक रहा हूं 85 तो देख रहा हूं 85 के मैं कर वाट हो गया यहां पर कि इसमें जो से रहेगा वही सेल जो और यहां पर और इसका जो आपको पता चल गया होगा 85 तो आप जो भी यहां पर लिख होगे तो आपका जो फॉर्मेट है एक जिरो और में दाल दो तो यहां पर जो है आपको उस टैप से 65 तो जन आ गया 65 तो यहां पर 765 के लिख आना चाहिए भी देखिए 65 के आगया ठीक है इस तरह से जो आप फॉर्मेट किसी भी चैन्ज का चेक कर सकते उसको और स्वाट फॉर्म में लिख सकते हैं ठीक है तो बस इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते कुछ निव आडिया निव ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्य के बाद थैंक यू